हेलो गाइस, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Tech FC में। दोस्तों आज हम बात करेंगे उन smartphone की जो कि थर्टी थाउजेंड के बजट सेगमेंट में आते हैं और जनरली इस बजट सेगमेंट पर लोगों का ज़्यादा ध्यान जाता नहीं, लेकिन smartphone इस सेगमेंट में शानदार आते हैं क्योंकि इस बजट में आपको ज़्यादा रैम, स्टोरेज, पावरफुल प्रोसेसर, अच्छी बैटरी, यानी कि हर वो फीचर मिल जाता है जो कि आपके अपने smartphone में आप चाहते हैं। खैर अगर आप भी इस बजट में कोई बेस्ट फ़ोन खरीदना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपके लिए सिक्स smartphone लेकर आया हूं जिन्हें कि आप अपने लिए परचेस कर सकते हैं। बट आपको तो कोई एक ही लेना है और इसलिए इस लिस्ट में आपको बड़ी बैटरी वाला phone, gaming phone, good looking phone सब कुछ देखने को मिलेगा, जिससे कि जैसी जिसकी नीड वैसा उसका फोन। सो आपके लिए इस वीडियो में मैंने सब कुछ मेंशन किया है, तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस वीडियो स्टार्ट होगा नंबर सिक्स के Samsung Galaxy M fifty one से। बात करें इस smartphone की तो ये फोन आपको प्लास्टिक बिल्ड क्वालिटी के साथ मिलता है, जो कि लुक्स तो एवरेज टाइप के हैं, लेकिन इसके स्पेसिफिकेशन बढ़िया हैं। Samsung में सब कुछ अच्छा होने के बावजूद भी कमी दिखाई देती है तो वो प्रोसेसर में, क्योंकि Samsung के मोस्टली फ़ोन में सिर्फ सिर्फ और सिर्फ Exynos nine six double one ही देखने को मिलता है, लेकिन इसमें Qualcomm Snapdragon seven thirty G processor दिया हुआ है और डिस्प्ले तो इसका बेस्ट होता ही है। इस बार भी इसमें सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस की full H D plus super AMOLED screen दी गई है और अब एमोलेड और आईपीएस से तो आप अच्छे से फैमिलियर हो ही चुके हैं। तो अब बढ़ते हैं आगे बैटरी की तरफ। भाइयों यहाँ पे पाँच नहीं, छः नहीं, सात हज़ार एम एच की बैटरी दी, जो कि एटलीस्ट दो से तीन दिन तक तो आराम से चल सकती है। जितना फ़ोन मेरा होता है यूज़ उस हिसाब से बता रहा हूँ। बट चार्जिंग सपोर्ट जस्ट पच्चीस वाट का दे रखा है, तो चार्ज करने में टाइम लगेगा। बात कर लेते हैं कैमरे की, तो इसमें चौंसठ मेगापिक्सल प्लस बारह मेगापिक्सल प्लस पाँच प्लस पाँच मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा बैक में और फ्रंट में आपको सेल्फी लेने के लिए बत्तीस मेगापिक्सल का कैमरा दिया, जो कि कैमरा स्पेसिफिकेशन। सो इसके कैमरे स्पेसिफिकेशन ही नहीं, इसके कैमरे के आउटपुट भी मैंने देखे हैं जो कि काफ़ी बढ़िया थे, लेकिन फिंगरप्रिंट सेंसर साइड माउंटेड वाला दे रखा है। वहीं इस फोन में दो अलग अलग वेरिएंट भी अवेलेबल, पहला है six plus one twenty eight G B वाला और दूसरा है eight G B plus one twenty eight G B वाला। खैर बात करें इस फोन की प्राइस की eight plus one twenty eight G B वाले वेरिएंट की, तो फ्लिपकार्ट पर जो उसका प्राइस है वो है पच्चीस हज़ार सात सौ छियालीस और छः जी बी वाले वेरिएंट का जो प्राइस है वो है बाईस हज़ार रुपये के आसपास। जहां हम अक्सर नॉन चाइनीज़ फ़ोन की बात करते हैं, लेकिन जब मैंने इसके बारे में रिसर्च की तो मुझे पता चला कि India में सबसे ज़्यादा बिकने वाले फ़ोन ही चाइनीज़ कंपनी के होते हैं। ये बात तो आप टोटली भूल जाइए कि ये फ़ोन चाइनीज़ है या नहीं, क्योंकि हो सकता है कि जिस मोबाइल में आप इस वीडियो को देख रहे हो वो भी एक चाइनीज़ फ़ोन ही हो। Number five Vivo V twenty. दोस्तों Samsung का लुक थोड़ा एवरेज था, लेकिन वीवो का लुक शानदार है और इसके स्पेसिफिकेशन भी। दोस्तों अक्सर देखने में आता है कि वीवो के जो फ़ोन हैं वो मोस्टली कैमरा सेंट्रिक होते हैं, तो सबसे पहले कैमरे पर ही नजर डाल लेते हैं। चौंसठ मेगापिक्सल प्लस आठ मेगापिक्सल प्लस टू मेगापिक्सल के ट्रिपल रेयर कैमरा आपको मिलेंगे। फ्रंट में आपको 44 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर मिलेगा। सो अगर जब मैंने इसके कैमरा रिजल्ट देखे, Samsung के कैमरा रिजल्ट के साथ कंपेयर किए, तो मुझे इसके रिजल्ट ज़्यादा बेटर लगे, तो कहीं कहीं मुझे कलर डल भी लगे, बट ओवरऑल रिजल्ट तो इसके बढ़िया थे। बाकी इसमें 6.44 इंचेस की एमोलेड स्क्रीन दी गई है। प्रोसेसर इसमें स्नैपड्रैगन 730G दे रखा है। सो स्क्रीन और प्रोसेसर तो दोनों सेम है, साइज को छोड़कर।
अब बात कर लेते हैं इसकी बैटरी बैकअप की, तो इसमें चार हज़ार एम एच की बैटरी दी हुई है, यानी कि दिन भर के लिए फ़ोन सफिशिएंट है। अब फ़ोन को बैटरी कम करने के दो ही चांसेस हो सकते हैं, या तो फ़ोन की कॉस्ट कटिंग करनी हो या फिर उसे लाइट वेट और गुड लुकिंग बनाना हो। बट कोई नहीं, इसे चार्ज करने के लिए सिर्फ तैंतीस वॉट का फास्ट चार्जर मिलता है, सो कम बैटरी की कोई इतनी प्रॉब्लम रहेगी नहीं। लेकिन इस फोन का जो रिफ्रेश रेट है वो सिक्सटी हर्ट्ज का है, सो गेमिंग में इसका थोड़ा बहुत इशू रहेगा, अदरवाइज बाकी सब कुछ ठीक है। अब बात कर लेते हैं इसकी प्राइस की, तो eight plus two fifty six G B वाला जो वेरिएंट है वो है सत्ताईस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये का। इसका स्टोरेज आप वन टी बी तक एक्सपांड कर पाएंगे और जो इसका दूसरा वेरिएंट है वो आपको under twenty five thousand rupees में भी मिल जाएगा। बट पर्सनली मुझे इसका लुक और कैमरा दोनों बेस्ट लगा। Number four M I ten I. दोस्तों वैसे तो मैं आपको पहले ही बता दूं कि ये फ़ोन एक पच्चीस हज़ार रुपये के सेगमेंट में आता है, लेकिन ये फ़ोन दमदार है, इसलिए मैंने इस लिस्ट में भी इसे ऐड कर लिया। ऊपर से इसमें स्नैपड्रैगन सेवन फिफ्टी जी प्रोसेसर लगा, इट मीन्स ये एक फाइव जी फ़ोन भी है। लेकिन पिछले दो फोन्स में आपको जहां एमोलेड स्क्रीन देखने को मिल रही थी, वहीं इस फोन में वो नहीं है, क्योंकि इस फोन में 6.67 इंच का full H D plus I P S panel आपको दिया हुआ है। बट कोई नहीं, नेचुरल कलर वाली डिस्प्ले तो ये भी है। और एक बात, इसमें जो स्क्रीन का रिफ्रेश रेट है वो आपको 120 हर्ट्ज का मिलेगा। लेकिन इसकी जो बैटरी है वो वीवो से ज़्यादा है, क्योंकि इसमें अड़तालीस सौ पचास एम एच की बैटरी है, जो कि दिन में गेम खेलते वक्त, मूवी देखते वक्त, नेट सर्फ करते वक्त एक से डेढ़ दिन तक ईजिली चल जाएगी। और इसे चार्ज करने के लिए थर्टी थ्री वॉट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी दे रखा है। एटलास कैमरे पर जाएँ तो प्राइमरी कैमरा 108 मेगापिक्सल का है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा आपको मिलता है। लेकिन फ्रंट में ये कंजूसी कर गए हैं, सिर्फ 16 मेगापिक्सल का कैमरा दिया है। हाँ, ये बात भी सही है कि कुछ अच्छा दे रहे हैं तो कहीं कॉस्ट कटिंग तो करेंगे ही। कैमरा रिजल्ट, प्राइमरी कैमरा के फोटोज तो बेस्ट हैं, लेकिन बाकी मैक्रो शॉट्स इसके वीवो से ज़्यादा खास नहीं है। सेल्फी भी इसकी ठीक ठाक है, मतलब एवरेज है। अब बात कर लेते हैं इसकी प्राइस की, तो six plus one twenty eight G B वाला वेरिएंट आपको मिलेगा तीस हज़ार चार सौ नब्बे रुपये में, वहीं eight plus one twenty eight G B वाला वेरिएंट आपको मिलेगा पच्चीस सात सौ में। और जैसा कि इनकी प्राइस फ्लक्चुएट होते रहते हैं तो हो सकता है कि सात सौ रुपये कम हो जाए, लेकिन ज़्यादा भी हो सकते हैं। सो आप इसे कब परचेस करना चाहते हैं या आप पर हैं, और नहीं तो फिर चलिए नेक्स्ट फोन देख लेते हैं। Number three, OnePlus Nord. Guys, phone अगर OnePlus का हो तो उसके बारे में दो बातें हमेशा कंफर्म होती है। पहला, वो फोन एक्सपेंसिव होगा और दूसरा, उस फोन के स्पेसिफिकेशन भी गजब होंगे। OnePlus Nord में भी हमें दोनों ही क्वालिटीज देखने को मिलती है। सो बात करें इस OnePlus Nord की, तो इसमें 6.44 इंचेस की फुल एच डी एमोलेड डिस्प्ले दी गई है। इट मीन्स इसका और वीवो का जो साइज और डिस्प्ले है दोनों ही सेम है, लेकिन इसका जो रिफ्रेश रेट है वो 90 हर्ट्ज का है। सो ये वीवो से ज़्यादा बेटर है। साथ ही इसमें आपको twelve G B RAM, two fifty six G B का स्टोरेज दिया हुआ है। इस प्राइस रेंज में अब तक की सबसे ज़्यादा रैम और स्टोरेज आपको इसी फ़ोन में देखने को मिलता है। जनरली मोस्टली फ़ोन में आठ जी बी से ज़्यादा रैम और स्टोरेज होता ही नहीं है, लेकिन इसमें जो Qualcomm का स्नैपड्रैगन सेवन सिक्सटी फाइव जी प्रोसेसर लगा है, जो कि फाइव जी नेटवर्क को भी सपोर्ट करता है। ये प्रोसेसर एम आई के प्रोसेसर से पुराना है, हालांकि दोनों की परफॉर्मेंस में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, बट ये थोड़ा सा ज़्यादा पावरफुल है। ऑक्सीजन ओएस को सपोर्ट करता है, ये भी एक एडवांटेज है क्योंकि इसका यूजर इंटरफेस भी मस्त है। बात करें कैमरे की, तो इसमें forty eight plus eight plus five plus two का क्वाड कैमरा सेटअप बैक में है और फ्रंट में thirty two plus eight megapixel का डुअल सेल्फी कैमरा आपको दे रखा है।
इसके सेल्फी कैमरे के स्पेसिफिकेशन के अकॉर्डिंग इसके रिजल्ट भी अच्छे हैं, लेकिन इसके बैक कैमरे के रिजल्ट अच्छे तो हैं, बट ज़्यादा कुछ खास एक्सपेक्टेशन इससे रख नहीं सकते। तो इसके साथ आपको इकतालीस सौ पंद्रह एमएच की बैटरी दी गई है, जो कि सुनने में भले ही कम लगती है बट सफिशिएंट है। बट Samsung सात हज़ार एमएच की बैटरी आपको प्रोवाइड कर रहा है। लेकिन एक बात यह भी है कि आप इसे Samsung से जल्दी चार्ज कर लेंगे, क्योंकि इसमें तीस वॉट का चार्जिंग सपोर्ट भी दे रखा है। अब बात कर लेते हैं इसकी प्राइस की, तो आप इसे तीस हज़ार रुपए में परचेस कर पाएंगे। नंबर टू, वीवो iQOO 3। दोस्तों इस फोन के स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपको 6.44 इंचेस की बड़ी सी सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलती है, जो कि आपको छह जीबी रैम और एक सौ अट्ठाईस जीबी के इंटरनल स्टोरेज के साथ आती है। इसमें भी आपको मेमोरी एक्सपांड करने का कोई ऑप्शन नहीं मिलता। कैमरे की बात करें तो इसमें 48 M P plus thirteen M P plus thirteen M P plus two M P के क्वाड कैमरा सेटअप बैक में मिलेगा। इसके साथ सेल्फी लेने के लिए 16 एम पी का फ्रंट फेसिंग कैमरा आपको मिल जाता है। बात करें कैमरा रिजल्ट की तो इतने कुछ ज़्यादा खास है नहीं, बट फिर भी आपका काम हो जाएगा। वैसे भी ये गेम सेंट्रिक फ़ोन है, ना कि कैमरा सेंट्रिक फ़ोन, क्योंकि इसमें Qualcomm Snapdragon 865 chipset processor दिया है, जो कि 800 की सीरीज़ के सारे ही फ़ोन गेमिंग के लिए बेस्ट होते हैं। और ऊपर से बाकी पिछले सभी फ़ोन से ज़्यादा बैटरी बैकअप भी इसमें दे रखा है Samsung को छोड़कर। बैटरी की बात करें तो इसमें आपको 4440 एम एच की बैटरी मिलती है, जो कि 55 वॉट के अल्ट्रा फास्ट चार्जर को सपोर्ट कर लेती है। इसका चार्जिंग सपोर्ट भी सबसे ज़्यादा है, इसलिए जस्ट 15 मिनट में आपको 50% से बैटरी ज़्यादा चार्ज करके दे देगा। अब बात कर लेते हैं प्राइस की, तो फ्लिपकार्ट पर इसका जो प्राइस है वो है उनतीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये। दूसरा जो वेरिएंट है इसका वो तीस हज़ार के ऊपर की रेंज में आता है, इसलिए उसे मैं यहाँ इंक्लूड नहीं कर रहा हूँ। सो ओवरऑल देखा जाए तो आपको फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी मिल रहा है, अच्छा प्रोसेसर भी, फाइव जी भी, सब कुछ देखने को मिल रहा है। तो इसलिए देखा जाए तो ये एक बैलेंस फोन कहा जा सकता है। सो गाइस अब बढ़ते हैं हमारे आज के फाइनल फोन की तरफ, जिसका नाम है Realme X7 Pro। दोस्तों बात करें इस फोन की तो हाल ही में लॉन्च हुए इस फोन के फीचर तो बड़े ही बेस्ट हैं, लेकिन 6.5 इंचेस की सुपर एमोलेड स्क्रीन के साथ ये फोन आता है, जिसमें आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी मिलता है और 240 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट देखने को मिल जाता है। सो स्क्रीन तो इसकी बेस्ट है। वहीं बात करें इसकी कैमरे की तो इसमें Sony I M X six eight six sensor वाला 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है, जो कि 8 मेगापिक्सल के अल्ट्रा वाइड कैमरा और 4 मेगापिक्सल के मैक्रो कैमरे के साथ में आता है। और एक पोर्ट्रेट लेंस भी इसमें दिया हुआ है, जो कि फ्रंट में इसमें आपको 32 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है। सो देखा जाए तो कैमरा स्पेसिफिकेशन भी इसके खास है। बस इसके रिजल्ट्स मैंने अभी तक देखे नहीं हैं, बट जैसा फ़ोन है उस हिसाब से तो बेस्ट ही होंगे। अब बात कर लेते हैं प्रोसेसर की, तो इसमें मीडियाटेक का डायमेंसिटी 1000 प्रोसेसर लगा हुआ है और इस प्रोसेसर के साथ लॉन्च होने वाला India में ये पहला फ़ोन है जो कि 5G को भी सपोर्ट करता है। खैर अब इसके बारे में मैंने थोड़ी रिसर्च की तो मुझे पता चला कि आईकू के प्रोसेसर से कोई बेटर प्रोसेसर तो नहीं है, बट ठीक है, गेमिंग तो ये भी बहुत अच्छे से करवा देगा। इसके अलावा इस फोन में बैटरी पैंतालीस सौ एम एच की लगी, जो कि आईकू से ज़्यादा भी है, और इसका चार्जिंग सपोर्ट 65 वॉट का है। जस्ट तीन मिनट की चार्जिंग से आप अपने फ़ोन में 55 मिनट तक गेम खेल सकते हैं। जस्ट 5% की बैटरी पर आप 89 मिनट्स यानी कि पूरे के पूरे तीन घंटे तक चैटिंग कर सकते हैं, ऐसा कंपनी ने क्लेम किया है। और कंपनी ने अगर क्लेम किया है यानी इसे टेस्ट भी किया होगा। खैर बात करें इसकी प्राइस की तो इसकी सेल अभी तक स्टार्ट नहीं है और इसका सेल स्टार्ट होगा सेवनटीन फैब से। इसका जो प्राइस है वो पूरा का पूरा तीस हज़ार रुपये होगा। तो देखा जाए तो इस फ़ोन में मुझे सब कुछ ठीक लगा, ठीक नहीं लगा तो वो है इसका लुक। खैर ये है मेरा ओपिनियन और आपका ओपिनियन क्या है मुझे ज़रूर बताइएगा। खैर हो सकता है आपका ओपिनियन मुझसे अलग हो और अगर है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ये थे कुछ सिक्स smartphone आपके लिए इस वीडियो में। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए और अगर पसंद आ चुका है तो लाइक कर दीजिए, खूब सारा दिल से शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नोटिफिकेशन वाला आइकन के साथ में। Bye bye.